नाख पंचमी पर सापों को दूद पिलाने की परंपरा सदियों से चली आ रही है लेकिन क्या आप जानती हैं कि इस परंपरा के चंदे कितने सापों की मृत्यू हो जाती है अगर आप भी ऐसा कुछ करते हैं तो इस परंपरा का हिस्सा बनने से पहले ये वीडियो पूरी देखिएगा उसके बार निले लेजिएगा कि आप कितने सही हैं सबसे पहले चानते हैं कि इस परंपरा के शुरुआत कहां से हुई थी इस परंपरा के शुरुवात राजा परिक्षित से मानी जाती है राजा परिक्षित पांड़ों के वन्षत थे अभी मन्यों के पुत्र थे राजा परिक्षित की मृत्यू तक्षक साप के काड़ने से हुई थी पिताखी मृत्यू के बार परिक्षित के पुत्र जनमेचे के संकल प्लिया की वेधर्ती के सभी सापों को समाप्त कर देंगे इसके लिए उन्होंने एक यग्य का आयोजन किया यग्य के प्रभाव से सभी साप आकर यग्य कुंड में गिरने लगे गबरागर तक्षक नाग अपनी चान बचाने के लिए इंद्रदेव के सिंगहासन में जाकर छिप गया इसलिए यग्य के प्रभाव से इंद्रदेव का सिंगहासन हवन कुंड की और खिचने लगा तब रिश्यों और देवताओं ने राजा जनमिजे से अनुरोद किया कि विद दुनिया घर के सापों को समाप कर देंगे तो प्रकरती का संतूलन बिगड़ जाएगा तब राजा ने तक्षप को शमा कर दिया और यग्य कुंड में जले नागों को ठीक करने के लिए आस्तिक मुनी ने उन्हें काएं के दूट से सनान कराया से नागों की जलन को शांत किया गया जिस दिन नागों को आस्तिक मुली ने दूद से सनान कराया था उस दिन सावन मास की पंचमी थी तब इसे सावन मास की पंचमी सापों को समर्पित कर दी गई थी शास्त्रों में भी सापों को दूद से सनान कराने की बात कही गई है लेकिन कहीं भी दूद पिलाने की पर नहीं कई गई वहीं लोगों ने सापों को दूद से स्नान कराने की बजाए दूद को पिलाने की परंपरा शुरू कर दी अग ऐसा करना क्यों गलत है तो चलिए जानते हैं कि इसके पीछे साप एक रेप्टाइल जीव है और रेप्टाइल जीव दूद को कभी भी डाइजस्ट नहीं कर सकते ऐसा करने से उनके मृत्यू तक हो सकती है क्योंकि साप अगर दूद पियेंगे तो उनका टैजिशन खराब होगा उनकी आतों में इंफेक्शन हो जाएगा जो उनकी मित्यू का कारण बन सकता है अब एक पहलू यह भी है कि नाग पंचमी में कुछ दिन पहले जंगल से सापो को पकड़ा जाता है उसके बाद उन्हें भूखा प्यासा रखा जाता है और इनके दाथ निकाल दिये जाते हैं ताकि यह काटना सके इतने दिन भूखे रहने के बाद नाग पंचमी वाले दिन साप दूद पी जाते हैं जिसकी वज़े से उनके लिए यह खत्रा बन जाता है अब है जानते हैं कि साप उनके लिए जहर और खत्रा कैसे बन सकता है सपेरे नाग पंचमी से पहले सापों को पकड़ कर उनके दातों को तोड़ देते हैं और जहर निकाल देते हैं अब इस से सापों की मुँ में खाव बन जाते हैं और जैसे ही वे दूद पीती हैं वे खाव और जदा गहरी हो जाते हैं जिनकी वज़े से उनकी मिलती हो जाती है तो दोस्तो नाग पंचमी पर नागों को दूद पिलाने की परंपरा कितनी सही है और कितनी गलत यह आज हम आप पर छोड़ते हैं उमीद करते हैं कि आज की इस वीडियो के बाद आपके सारे सेंशेर दूर हो गए होंगे और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा थेंक यू